समानतर श्रेडी का योग समानतर श्रेडी 5, 7, 9, 11, 13 और इसी प्रकार आगे के प्रथम 3 पदों का योग S3 से व्यक्ट करें तो S3 बराबर 5, धन 7, धन 9, बराबर 21 इस समानतर श्रेडी के पहले 4 पदों का योग पता करने के लिए आप इसके पहले 4 पद यानि 5, 7, 9 और 11 का योग करेंगे इस तरह से पहले 4 पदों का योग 32 प्राप्त होगा परन्तु यदि आपको इस श्रेडी के पहले 90 पदों का योग पता करना हो तो श्रेडी के पहले 90 पदों को जोड़ना पड़ेगा यह बहुत लंबा होगा किन्तु आप इस श्रेडी के प्रथम पद A सार्वंतर D और पदों की संख्या N पता करके पहले N पदों का योग ज्याद कर सकते हैं समानतर श्रेडी का योग माल लीजे हमारे पास एक समानतर श्रेडी है पांच, साथ, नो, ग्यारह, तेरह और इसी प्रकार आगे अब यदि इस समानतर श्रेडी के तीन पदों का योग मुझे ज्याद करना है तो समानतर श्रेडी के योग को हम S से दिखाते हैं और यदि इसके तीन पदों का योग ज्याद करना है तो हम इसे इस प्रकार S3 से वेक्ट कर सकते हैं इसके योग को तो हमें क्या मिलेगा इसका योगफल 5, धन 7, धन 9 याने की बराबर हमको मिलेगा 21 इसी प्रकार यदि हम चाहें तो इसके 4 पदों का भी योग ज्याद कर सकते हैं उसे हम S4 से वेक्ट करेंगे और उसमें हमें इसके प्रथम चार पदों को हम यदि जोड़ दे तो हमें कितना मिल जाएगा ये तीन पद को तो हमने जोड़ा था 21 और धन 11 याने की ये मान हमें मिल जाएगा 32 परन्तु सोचें यदि इस समानतर शेड़ी के 90 पदों को हमें जोड़ना हो या इससे भी अधिक पदों को यदि हमें जोड़ना हो उसका योगफल ग्याद करना हो तो उस इस्तिती में यह बहुत लंबा होगा किन्तु यदि इस स्टेड़ी के प्रथम पद A, सारवानतर D और पदों की संख्या N ये यदि हमें पता हो तो हम इस स्टेड़ी के पहले के N पदों का योगफ ग्याद कर सकते हैं चलिए देखते हैं कैसे इसके लिए मान लीजिए समानतर स्टेड़ी कोई समानतर स्टेड़ी है जिसका प्रथम पद प्रथम पद A और सारवानतर D है इसलिए श्टेड़ी क्या हो सकती है क्या लिखेंगे हम श्टेड़ी यदि उसका प्रथम पद A है और सारवानतर D है तो प्रथम पद A दूसरा पद सारवानतर को जोडने पर A धन D और तीसरा पद हो जाएगा A धन 2D इसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं और इसी प्रकार हम इसके अगले पदों को भी क्यात कर सकते हैं ये एक हमारी समानतर शेड़ी हो गई अब माना समानतर शेड़ी के प्रथम 3 पदों का योग S3 है तो S3 बराबर कितना हो जाएगा इस समानतर शेड़ी से हम यदि इसके तीन पदों को योग लेंगे तो ये एधन एधन डी दूसरा पद और तीसरा पद एधन टूडी इसे हम समीकरन एक मान लेते हैं चलिए आगे देखते हैं हमें S3 का जो मान मिला है वो प्रथम तीन पदों को जब हमने जोड़ा तो हमें मिला एधन एधन डी एधन टूडी इसे हम इस पदों को योग को जो है पदों का योग हम विपरीत क्रम में लिख लेते हैं इसे विपरीत क्रम में लिखने पर इसको विपरीत क्रम में लिख लिए तो S3 बराबर याने कि हम त्रीती पद को पहले लिख रहें A प्लस 2D प्लस A प्लस D प्लस A इसे हमने समी करण 1 माना था और ये हो गया समी करण 2 अब हम समी करण 1 और 2 को पदों के अनुसार जोड़ेंगे को पदों के अनुसार जोडने पर पदों के अनुसार जोडने का मतलब ये है कि हम यहाँ पर पहले पत को इस के साथ दूसरे पत को इस पत के साथ और तीसरे पत को इस पत के साथ जोड़ेंगे तो जब हम बाएंपक्ष को जोड़ेंगे तो हमें S3 और S3 को जोडने से मिलेगा 2S3 अब देखें ध्यान से हम A के साथ इस पत को जोड़ रहे हैं तो ये हो गया A धन 2D इससे हम इस प्रकार से लिखेंगे अगला पत जो होगा वो देखिए A धन D के साथ इस A धन D को जोड़ना होगा तो ये इस प्रकार लिखाएगा ए धन डी धन ए धन डी इसी प्रकार अगला जो होगा वो हम यहां लिख लेते हैं ये तीसरा पद इसका बड़े कोश्टक में ए धन टूडी और धन यहां पर यहां हमारे पास यह पद है इसे फिर से पुना व्यवस्थित करेंगे और हम यहां देख सकते हैं ए धन ए मतलब यहां पर कोश्टक को खोलने से हमें मिलेगा दो ए धन दो डी उसी प्रकार यहां पर कोश्टक को खोलने के बाद धन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पर दो बार A है तो यह हो गया फिर से 2A धन 2D और बिलकुल इसी प्रकार यहाँ पर भी हमें यह पर दो बार दिख रहा है तो यह भी कोश्टक में हो जाएगा 2A धन 2D चलिए आगे देखते हैं तो हमने देखा कि 2S3 बराबर हमें मिला था 2A प्लस 2D और उसके बाद दूसरी बार भी 2A प्लस 2D और तीसरी बार भी मिला था 2A प्लस 2D तो इस प्रकार यह पर हमारे पास समान पर तीन बार है तो हम 2S3 को लिख सकते हैं तीन गुनित 2A प्लस 2D तो अब S3 का मान यहां से क्या मिलेगा आप इसे लिख सकते हैं दो का पक्षांतर होगा तो 3 बटे 2 और यह हो गया 2A प्लस 2D तो अब हम इसे इस प्रकार व्यवस्तित करके भी लिख सकते हैं इसे हम लिखेंगे 2A धन इस 2 को आप तीन रिन एक की रुप में भी लिख सकते हैं तीन रिन एक गुनित D अब हम इसे समी करण तीन मान लेते हैं मान लेजिए अब हमें समानतर शेडी के प्रथम 4 पदों का योग ज्यात करना है अब हम यहाँ पर ले रहे हैं यह चौथा पद फिर से वही प्रग्रिया दोर आएंगे पदों का योग विप्रीत क्रम में लिखेंगे लिखने पर हमें S4 कितना मिलेगा देखिए हम विप्रीत क्रम में लिखेंगे हैं तो सबसे पहले ही आएगा A प्लस 3D फिर A प्लस 2D A प्लस D और प्लस A चलिए आगे देखते हैं यदि हम इन्हें भी समिकरन का नाम देदें समिकरन 3 यह हो चुका था समिकरन 4 और समिकरन 5 इन्हें भी हम पदों के अनुसार जोडेंगे समी करंट 4 और 5 को चलिए आगे देखते हैं चलिए तो हमने देखा था S4 का योग 4 पदो का योग हम देख चुके हैं और समी करंट 4 और 5 को जोड़ने से हमें मिलेगा 2 गुडित S4 और इससे हम लिख सकते हैं A प्लस 3D प्लस मिटाओ अब हरबड़ी मत करो ना मेरे प्रेशर में गड़बड़ होगा ठीक है मैं आराम से करते हैं चलिए हमने देखा समी करंट 4 और 5 में हमने प्रथम 4 पदो का योग लिया है और उन दोनों समी करंटों को जोड़ने पर हमें मिलेगा 2S4 is equal to बड़े कोश्टक में हम ले लेते हैं पदो के अनुसार फिर से हम जोड रहे हैं जैसे हमने पहले किया था तो यह चीज़ें हमें प्राप्त होंगी A plus A plus 3D A plus D plus A plus 2D plus A plus 2D plus A plus D और A plus 3D कोश्टक खोल कर हम इसे हल कर लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पर देखिए दो पद हैं यहाँ पर हमारे पास A के तो यह हो जाएगा 2A और 3D कोश्टक को खोल कर हम इसे हल कर रहे दूसरे उसमें हमें क्या मिलेगा कोश्टक को खोलने के बाद तक कौन करने पर 2A देखिए ए और ए को जोडने पर 2A और ये 2D और D 3D हो गया धन फिर से वही मिलेगा हमको A और A को जोडने पर 2A और ये हो गया 3D तो इस प्रकार ये समान पद हमें यहाँ पर कितने बार मिल रहे हैं चार बार तो हम क्या लिखेंगे चार गुणित दो एधन 3D और यहाँ पर हमें 2S4 2S4 S4 का मान यदि हम यहाँ से ग्याद करें तो यह हो जाएगा 4 बटे 2 2A प्लस यह रेखें यहाँ 3 को हम किस प्रकार से लिख सकतें इसे हम 4 रिन 1 रुप में भी लिख सकतें 4 रिन 1 गुणित D यह हमारा हो गया समीकरण 6 अब इसी प्रकार जो पैटर्न हमें दिखाई दे रहा है उससे हम यदि S5 ग्याद करना चाहें तो अब हम S5 क्या लिखेंगे S5 हमको मिल जाएगा 5 बटे 2 2A धन 5 रिन 1 गुणित D S6 मिलेगा 6 बटा 2 2A धन 6 रिन 1 गुणित D तो इन सभी समीकरणों के हिसाब से यदि हम इस समीकरणों को भी 6 है यह 7 और इसे 8 मान ले तो चलिए आगे देखते हैं हमने जो समीकरण 3, 6, 7 और 8 के पैटर्न को देखा है उससे हम यह कह सकते हैं कि समानतर श्रेडी जिसका प्रथम पत A और सार्वंतर D है K प्रथम N पदों का योग S N हो तो यदि हम उसे S N से प्रदेशित करें तो S N का जो मान होगा जो हमने अभी तक पैटर्न देखा उसके साब से हम क्या लिख सकते हैं N बटे 2 2 गुणित A धन N रिन 1 गुणित D इस प्रकार समानतर शेड़ी के प्रथम N पदों का योग हमें इस सित्र के साहता से ग्यात हो सकता है